नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SB medicine में। आज हम रिव्यू करेंगे flora bc capsule का। इसके क्या क्या उपयोग हैं, फ़ायदे हैं, सावधानियाँ और इससे आपको क्या क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं। जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Flora BC capsule Discovery Mankind Pharma का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस है तैंतीस रुपये सत्ताईस पैसे पर स्ट्रिप। इसका कंटेंट्स होता है पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड तीन एम जी, नियासिनामाइड पचास एम जी, फोलिक एसिड एक पॉइंट पाँच एम जी और लैक्टिक एसिड बेसिलस होता है इसमें चालीस गुणित दस स्पोर्स। इस कैप्सूल का यूज़ आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करें। यह कैप्सूल आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। Flora bc capsule का उपयोग एंटीबायोटिक दवाओं के ज़्यादा इस्तेमाल से लगने वाली दस्त, डायरिया और अगर आपको मुंह में छाले हो गए हैं तब किया जाता है। अगर किसी बीमारी के कारण डॉक्टर ने आपको हायर एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब कर दिए हैं और उस कंडीशन में हायर एंटीबायोटिक लेने से आपको दस्त लग गए हैं, जो कि एक नॉर्मल बात है, लग सकते हैं, और उस दस्त के कारण आपको कमजोरी महसूस होना, थकान बनी रहती है, तब इस कैप्सूल का यूज़ आप में स्फूर्ति भर देगा। और आपको अगर विटामिन बी थ्री की कमी है, हार्ट डिसीज़ है, high cholesterol, arthritis, folic acid की कमी और पाचन तंत्र के रोग हैं, तब भी ऐसी स्थितियों में यह कैप्सूल डॉक्टर द्वारा आपको प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। यह कैप्सूल शरीर में हीमोग्लोबिन का लेवल बढ़ाता है। और भी अगर आपको सूखी और ड्राई स्किन की समस्या है, भूलने की बीमारी है, ए डी एच डी की प्रॉब्लम है, चिड़चिड़ापन रहता है, जीभ पर जलन रहती है या फिर आपको अल्सर की समस्या है, ऐसी सभी स्थितियों के उपचार में यह कैप्सूल काफ़ी इफेक्टिव है। जान लेते हैं इसके सावधानी के बारे में। तो अगर आपको पहले से कोई कोर्स चल रहा है या फिर कोई प्रेग्नेंट लेडी है या फिर कोई ब्रेस्ट फीडिंग मदर है, तो ये सभी लोग इसका यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर को अपनी स्थिति के बारे में ज़रूर बताएं और उसके बाद ही उनकी सलाह के अनुसार इसका यूज़ करें। अब बात कर लेते हैं इसके डोज की। तो नॉर्मली इस कैप्सूल को एक एक कैप्सूल सुबह शाम खाना खाने के बाद में लेने की सलाह दी जाती है, पर पेशेंट की स्थिति के अनुसार डॉक्टर्स इसका डोज चेंज भी कर सकते हैं। बात कर लेते हैं इसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इसके वैसे तो न के बराबर साइड इफ़ेक्ट होते हैं, पर फिर भी आपको जो कुछ एक साइड इफ़ेक्ट नज़र आ सकते हैं वो हैं मुंह में सूखापन रहना, नोजिया या वोमिटिंग होना, या फिर आपको हेडेक हो सकता है। हो सकता है इन सभी साइड इफ़ेक्ट के अलावा भी आपको कोई अदर साइड इफ़ेक्ट नज़र आए, तो ऐसे में आप इसका यूज़ बंद करें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको video ज़रूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो उसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.